में राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के ASSISTANT PROFESSOR या फिर कॉलेज टीचर जिसको कहा जाता है, उस वैकेंसीज़ का अभी syllabus रिलीज़ हो गया है, तो उस आप जाकर RPSC की साइट पर चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर केवल जो पेपर फर्स्ट है उसका syllabus डिस्कस करूँगा और कोशिश करूँगा आपको बताने की कौन-कौन से मेजर एरियाज से आपको पढ़ने की ज़रूरत है। तो ये syllabus अभी RPSC ने कल ही लॉन्च किया है और ये आप syllabus कॉलम में जाकर RPSC की वेबसाइट पर डाउनलोड कर सकते हैं और अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स के पेपर वन और पेपर टू के भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि जनरल स्टडीज़ ऑफ राजस्थान, जिसको पेपर थ्री कहा जाता है और जो सबसे क्रूशियल पेपर है इसका, क्योंकि इसमें राजस्थान का जीके वगैरह काफ़ी ज़्यादा आता है, जिससे आउटर स्टेट के जो कैंडिडेट्स हैं उनके ऊपर इन स्टेट्स वालों को थोड़ा, अ, प्रिविलेज मिल पाए। तो चलिए देखते हैं। इसमें देखिए पहला पार्ट जो है वो Rajasthan art and culture literature heritage of Rajasthan. अब ये जो टॉपिक है ये सबसे ट्रिकी टॉपिक है, क्योंकि राजस्थान का आपको हिस्ट्री एंड कल्चर का पूरा ज्ञान होना चाहिए, तभी इस पेपर में आप स्कोर कर पाएंगे। तो ये जो पार्ट है इसमें राजस्थान के special reference to Mesolithic late stone age site in Rajasthan. देखिए इसमें ये भी दिया हुआ है निम्बाहेरा, बागोर, मांडिया, ये आदि साइट्स जो हैं इसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। राजस्थान में एक syllabus की खास बात बता दूं कि बिल्कुल syllabus के अकॉर्डिंग ही इसमें क्वेश्चंस आएंगे, तो आपको ज़्यादा इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। इस, अ, टॉपिक का जितना रेफरेंस आपको मिल रहा है इन साइट्स का, उसके बारे में पढ़ें, चाहे नेट लें या राजस्थान की आर्ट एंड कल्चर की बुक्स लें या Rajasthan board of secondary education की बुक्स लें, वहाँ से उठाएं। मेनली आप राजस्थान रिलेटेड कंटेंट जो है वो राजस्थान बोर्ड की किताबें हैं, उसमें काफ़ी अच्छा है और काफ़ी डीप है और काफ़ी सटीक है, वहाँ से आप उठा सकते हैं। Major dynasties of Rajasthan rulers through ages and their culture achievements. इसमें राजस्थान में जिन जिन राजशाहों ने राज किया है उनका ये मिडिवल एज जो है one, one thousand to one eight zero zero, इसके दौरान आपको पढ़ना पड़ेगा। मतलब राजपूत जो एज था वो आपको पढ़ना पड़ेगा इसमें। और वही है आगे फिर political resistance of Rajput rulers against Muslim power, the Mughal and the Rajput conflict जो थी, अ, जो चल रही थी खिलजी के टाइम से भी चलती रही थी और मुस्लिम पावर के साथ चली है, उसका आपको पूरा ब्यौरा देना पड़ेगा, जिसमें आपने महाराणा प्रताप तक की हिस्ट्री आपको पढ़नी पड़ेगी पूरी, और औरंगज़ेब तक के इवेंट्स जो राजस्थान में हुए वो सब आपको ध्यान रखने पड़ेंगे। इसमें मेनली कवर होगा कि जो राजस्थान राजपूतों ने जो संधियाँ की उनके साथ में मुगल संधि, ठीक है, आदि ये सब मुस्लिमों के साथ, और जितने युद्ध हुए खिलजी के, जितने आक्रमण हुए, कितने साके हुए यहाँ पर, कितने जौहर हुए, उस टाइप के डेटा आपको रखना पड़ेगा। जो खिलजी का पूरा इवेंट था जहाँ टॉप राजस्थान में रणथंभौर से लेके नीचे तक वो गया था गुजरात साइड में, वो पूरा इवेंट आपको पढ़ना पड़ेगा। उसी तरह देखिए, अ, ये देखिए रतन सिंह, हमीर, कान्हड़ देव, ये सब खिलजी के टाइम के ही जो योद्धा थे जिन्होंने उसके साथ लड़ाई की थी। चंद्रसेन, प्रताप, ये उसी एरा के लोग हैं, तो इनके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। ये मुगल एरा के हो गए, खिलजी एरा के हो गए, तो इस तरीके से खिलजी से लेकर मुगल तक आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। भक्ति मूवमेंट, राजस्थान में काफ़ी सारे भक्ति मूवमेंट्स रहे हैं, जो चाहे नाथ मूवमेंट रहा हो, चाहे बिश्नोई का मूवमेंट रहा हो, वो सब आपको पढ़ना पड़ेगा इसमें। गुरु जम्भेश्वर से लेके सूफीज़म जो चला था अकबर के आने के बाद, अजमेर में जो उसका एपी सेंटर बना चिश्ती जी के बाद, वो आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा।
तो दादू, मीरा भक्ति, ये सब आपको अच्छे खासे टॉपिक में मिल जाएँगे। राजस्थान रिलेटेड कोई भी बुक आप उठा सकते हैं। सेंट्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा। ये जो पाँच सेंट्स हैं फ़ेमस राजस्थान के, रामदेव जी, गोगा जी, तेजा जी, पाबू जी, मल्लीनाथ, धन्ना सेठ और ये आदि, ये सारे आपको राजस्थान की जीके वाली बुक्स में मिल जाएँगे। तो इससे एक चीज़ क्लियर है कि राजस्थान की जीके का काफ़ी डीप रेफरेंस लिया गया है। तो आप सोच लीजिए कि आपको किस लेवल की तैयारी करने की ज़रूरत है। तो और बाकी देखें आर्ट एंड कल्चर में फोक गॉड एंड गॉडेस जो राजस्थान के लोक देवता हैं, उनके बारे में, लोक देवियाँ हैं, उनके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। देवनारायण जी, इस तरह के बहुत सारे छोटे छोटे लोक देवता हैं, उनके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर 1857 की बात आती है, राजस्थान में जब पॉलिटिकल अवेकनिंग हुआ था, पीजेंट मूवमेंट्स यानी किसानों के मूवमेंट्स जिसमें बिजोलिया आदि बहुत फ़ेमस है, बागू का आंदोलन, ये सब जो है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। प्रजामंडल मूवमेंट्स जो हुए, जो हर एक राजशाहियाँ थी, उनके जो इलाके थे, उनमें एक मूवमेंट हुआ था for establishing a democratic government at that state. तो उन सबको प्रजामंडल मूवमेंट्स कहा गया कि वहाँ पर एक लोकशाही की सरकार हो, इसलिए लोगों ने जो आंदोलन किया उनको प्रजामंडल मूवमेंट है। इसके बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी डेट्स आदि, नेता कौन थे और उसकी थोड़ी बहुत हिस्ट्री आपको पढ़नी पड़ेगी। और उसमें राजस्थान की इंपॉर्टेंट वुमन ने जो कंट्रीब्यूशन दिया, ये आपको ध्यान से देखना पड़ेगा। फोक कल्चर में राजस्थान के मेले, उत्सव, स्कूल्स ऑफ पेंटिंग बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसमें राजस्थानी पेंटिंग्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा आपको। राजस्थान मारवाड़ पेंटिंग्स, मेवाड़ पेंटिंग्स आदि, ये सब आपको ध्यान में रख के इसी की तैयारी करनी पड़ेगी। इसमें क्या है कि पेंटर्स के नाम, ठीक है, और उस पेंटिंग की क्या स्पेशलिटी थी, कौन से कलर ज़्यादा यूज़ किए जाते थे, क्या उसमें किस तरह के चित्र बनाए जाते थे, ठीक है, वहाँ पर किस तरह के और टेक्निक्स यूज़ की जाती थी, ठीक है, और कौन से राजाओं ने उसको पैटर्नाइज किया, उसको शरण दी, वो सब। फोक टेल्स एंड गाथास, जो छोटी छोटी हर राज्य की ना रिलेटेड गाथाएँ होती हैं, ठीक है, उनसे रिलेटेड कहानियाँ बनती हैं, तो उस तरह के कुछ कुछ आपको थोड़ा राजस्थानी कल्चर के बारे में डीप पढ़ना पड़ेगा। फोक सॉन्ग्स, जैसे कौन कौन से पावड़ा गीत हो गया, इस तरह के गीत कब राजस्थान में गाए जाते हैं। फोक डांसेस हो गए, यहाँ पर बहुत सारी ट्राइब्स भी हैं, तो उनके अकॉर्डिंगली आपको उनके folk dances, folk music, local music instrument, ठीक है, तो ये सब आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। ड्रेस एंड ऑर्नामेंट्स, राजस्थान में औरतों के कौन कौन से ऑर्नामेंट्स वो पहनती हैं, क्योंकि राजस्थान एक काफ़ी डीप कल्चर स्टेट है, तो वहाँ पर आपको ड्रेसेस, अलग अलग गहने, ये सब आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि, और उनके राजस्थानी नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि क्वेश्चन तो उसी के रूप में आएगा। हो सकता है आपके राज्य में उसको कुछ कहते हो, लेकिन यहाँ आपको राजस्थान के हिसाब से तैयारी करनी होगी। राजस्थानी लैंग्वेज, उसका ओरिजिन और डेवलपमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। Main dialects and region, Rajasthan की लोकल भाषाएँ भी हैं उनके रीजन के हिसाब से, क्योंकि राजस्थान में मारवाड़, मेवाड़ आदि बहुत बड़े बड़े रीजन्स हैं जहाँ की लैंग्वेज की थोड़ी सी अलग एक करेक्टरिस्टिक्स है, ढूंढाड़ की अलग है, ठीक है, फिर हरियाणा बॉर्डर साइड की अलग है, फिर गंगानगर साइड की थोड़ी पंजाबी मिक्स है, इस तरह की आपको कोटा साइड में, बूंदी साइड में अलग एक कल्चर है और अलग एक डायलेक्ट है, वो आपको याद रखने पड़ेंगे। राजस्थानी स्क्रिप्ट्स में मुड़िया और देवनागरी स्क्रिप्ट्स के बारे में आपको क्वेश्चन आ सकते हैं। राजस्थानी लिटरेचर ऐसी आपको पढ़ना पड़ेगा, early medieval, post medieval, pre medieval और मॉडर्न पीरियड में कौन कौन से मेन ग्रंथ उस समय लिखे गए और क्या क्या उस समय स्पेशलिटीज़ थी, कौन कौन राइटर्स थे। ठीक है, तो tourism of Rajasthan, heritage tourism policy and vision, इसके लिए आप ना इसकी टूरिज्म की वेबसाइट पे चले जाओ, उसकी टूरिज्म पॉलिसी आप डाउनलोड करो, उसको थोड़ा डीपली पढ़ो। कब एक बार तो डेट ही पूछ लिया गया था कब उसको लास्ट लॉन्च हुई, और उसका मेन एम पढ़ो, उसमें एक दो स्कीम्स होंगी उनके बारे में पढ़कर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गवर्नमेंट ने कौन कौन सी स्कीम चलाई हुई है, और उससे रिलेटेड आप इन्फो आपको उसकी साइट पे मिल जाएगी। राजस्थान की जो गवर्नमेंट साइट से काफ़ी अच्छी मेंटेन्ड है, आप वहाँ विजिट करके काफ़ी अच्छा डाटा कलेक्ट कर सकते हैं। अगला टॉपिक है geography of Rajasthan. Geography of Rajasthan में आपको फिजियोग्राफी पता होना चाहिए कि रीजन्स में कौन कौन से डिवाइडेड है। राजस्थान का मरुस्थली प्रदेश, अरावली प्रदेश, पूर्वी प्लेन्स हो गया और सा, साउथ वेस्ट जो अपना हड़ौती वाला इलाका हो गया, जिस तरीके से डिविजन्स हैं और उसमें क्या क्या फीचर्स हैं वहाँ के, कौन कौन सी रिवर्स और लेक वहाँ बहती हैं, क्लाइमेट राजस्थान का ओवरऑल कैसा है, नेचुरल वेजिटेशन किस तरह का, मतलब जैसे आप इंडिया लेवल की तैयारी करते हो वैसे ही आपको थोड़ा सा डीपली पढ़ना पड़ेगा। इसके लिए एक हरिमोहन सक्सेना की बुक है राजस्थान का भूगोल, ये काफ़ी अच्छी हिंदी ग्रंथ अकादमी पर ऑनलाइन बुक हो सकती है। विलेज पोस्ट पार्सल आपको पीपीपी करना पड़ेगा, वो आपको अवेलेबल हो जाएगी, और कुछ ऑनलाइन साइट्स पर भी है, हरिमोहन सक्सेना, आप ध्यान रखिएगा। और पॉपुलेशन राजस्थान का 2011 का सेंसस, इसको प्लीज़ ध्यान रखिए। ये मेरे चैनल पर इसके वीडियोज़ हैं, आपको बहुत मदद करेंगे, बहुत डीपली मैंने उसे कवर किया है, बहुत ही हेल्प होगी आपकी, प्लीज़ विजिट कीजिए। और बुक्स के रिगार्डिंग भी इसका एक पिछला वीडियो मैंने बनाया था लास्ट ईयर के सिलेबस के हिसाब से, उसको भी आप विजिट कर सकते हैं। Production and distribution of major crops, Rajasthan में कौन कौन सी फसल होती है, इरीगेशन प्रोजेक्ट्स कौन कौन से होते हैं और मेजर इंडस्ट्रीज़ कौन कौन सी है। ठीक है, ये आपको इकोनॉमिक सर्वे में मिल सकता है और एक दो बुक है जो इकोनॉमिक्स की राजस्थान की, वहाँ भी इंफॉर्मेशन आपको मिल सकती है। ड्राउट एंड फेमाइंस, राजस्थान की प्रॉब्लम्स है जैसे ड्राउट एंड फेमाइंस की, डेजर्टिफिकेशन की, इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स क्या क्या है, disaster management of pandemics Rajasthan में जो आए हैं अब तक, उसकी ब्रीफ हिस्ट्री आपको जाननी पड़ेगी। और अगला है political awakening and administrative system Rajasthan. इस पर मैं एक अच्छा वीडियो लेके आ रहा हूँ जिसमें मैं कवर करूँगा राजस्थान में जो इलेक्शंस हुए हैं या राजस्थान की पॉलिटिकल हिस्ट्री जो हुई उसका आपको काफ़ी आइडिया मिलेगा। तो राजस्थान की पॉलिटिकल हिस्ट्री की तैयारी करने के लिए आपको मेनली राजस्थान में गवर्नर, ये चीफ मिनिस्टर और काउंसिल मिनिस्टर, ये तो लगभग आपको सभी स्टेट का सेम डाटा मिल जाएगा। लेकिन ये देखिए जुडिशियल सिस्टम ऑफ राजस्थान में आपको देखना पड़ेगा कहाँ राजस्थान का हाई कोर्ट है, कितनी बेंचेस हैं, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में कितनी सीट्स हैं, कहाँ पर थी पहले, बाद में कहाँ शिफ्ट हुई, पहले उनके सबसे पहले उनके स्पीकर कौन थे, इस तरह के आदि इन्फॉर्मेशन आपको लेनी पड़ेगी। आरपीएससी की साइट पर जाकर आरपीएससी के बारे में आप जान सकते हैं, पहले कमीशन के हेड कौन थे, अब क्या है, कब फॉर्म हुआ, कौन से एक्ट से फॉर्म हुआ, कितने सदस्य इसके रहते हैं। स्टेट सिलेक्शन कमीशन के बारे में भी ऐसी आपको इन्फॉर्मेशन लेनी होगी, कब फॉर्म हुआ, कौन से एक्ट से फॉर्म हुआ। Similarly state finance commission, state human right commission, state commission for women, state information commission, Lokayukta और ऑडिटर जनरल। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि जैसे आरपीएससी एनुअल रिपोर्ट देती है अपनी, वो एनुअल रिपोर्ट वहाँ पे मिल जाएगी वेबसाइट पर, वो आपको पढ़ना है थोड़ा सा, उसमें देखना है। और स्टेट इलेक्शन कमीशन ने भी ऐसी अपनी एनुअल रिपोर्ट दी होगी, उसको भी आप पढ़िए, थोड़ा सा डेटा आपको अच्छा मिल जाएगा। ये चीफ सेक्रेटरी, गवर्नर सेक्रेटरीट, ये सब स्टेटों के सेम ही होते हैं, तो सिमिलर यहाँ पर भी ऐसे ही आएगा, डिवीजन कमिश्नर, तो ये लगभग आपको सेम ही मिलेगा। तो लेकिन ये पंचायती राज और अर्बन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के लिए मेरा एक वीडियो है, उसको फॉलो कीजिए, बहुत अच्छे से कवर किया है। राजस्थान में थोड़ा सा अर्बन लोकल गवर्नमेंट का फॉर्मेट अलग है, पंचायती राज का भी थोड़ा सा डिफरेंट है, ये आप कवर कर सकते हैं। बाकी ये सब चीज़ें शायद आपको अदर स्टेट के बारे में भी पढ़ोगे तो सेम ही होंगी। Government policies based on citizenship, right of information, guaranteed public services, ये जो सारे ये कहीं से भी उठा सकते हो आप। ये जो right of guaranteed public services जो अपना सिटीजन चार्टर है, सोशल ऑडिट हुआ, जन सूचना पोर्टल ये राजस्थान का है, ये ये चीज़ें जो है ना, ये आप ऑनलाइन ही जाकर इनकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपको। राजस्थान संपर्क पोर्टल है, इन्फॉर्मेशन ऑनलाइन मिल जाएगी, ठीक है। क्योंकि पोर्टल्स की वेबसाइट्स हैं, वेबसाइट पर जाकर आपको राजस्थान में जितनी स्कीम्स हैं, जैसे आपने फॉर्म भी भरा होगा, वो पोर्टल पूरा इन सब चीज़ों से भरा पड़ा है, उस पर आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इकोनॉमी ऑफ राजस्थान के लिए नाथूराम का जी की एक बुक है, अच्छी बुक है, वो फॉलो कर सकते हैं आप। और स्टेट इकोनॉमी की कैरेक्टरिस्टिक सबसे बढ़िया इसका मैं डॉक्यूमेंट बोलूँ तो राजस्थान का इकोनॉमिक सर्वे आप पढ़िए, वो आपको इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन देगा, उसमें सब कुछ डिटेल में है और आपको काफ़ी हेल्प हो सकती है उससे। और उसको डाउनलोड कीजिए, राजस्थान के department of economics and statistics के वेबसाइट पर मिल जाएगा, या ऑनलाइन आप डालेंगे गूगल में तो आपको कहीं भी सर्च करने से मिल जाएगा। लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे प्लस अभी बजट जो आएगा उससे पहले जो सर्वे होगा राजस्थान का वो पढ़िए, उसमें पूरी इन्फॉर्मेशन इकोनॉमी की आपको होगी। ऑक्यूपेशनल डिस्ट्रीब्यूशन से लेके एसडीपी का आउटपुट, मेजर सेक्टर के इश्यूज, एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या इशू है, और क्रॉप्स, क्योंकि उसमें सब कुछ दिया हुआ है, कितना प्रोडक्शन हुआ, कितने एरिया इरिगेटेड है, कितना नहीं है, ठीक है। लाइव स्टॉक स्टेटस, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है लाइव स्टॉक सेंसस का, उसको आप प्लीज़ फॉलो कीजिए। और राजस्थान में मिल्क प्रोडक्शन इन राजस्थान, मतलब राजस्थान में डेयरी कहाँ पर है, मेन कोई डेयरी का अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है, ये सब चार पांच आपको टॉपिक ध्यान रखने पड़ेंगे। और इंडस्ट्रियल आउटलुक में राजस्थान में जो है मेजर इंडस्ट्रीज़ कौन सी, ये सब आपको इकोनॉमिक सर्वे में मिल जाएगा या बजट डॉक्यूमेंट में सब मिल जाएगा। मीडियम एंड स्मॉल इंडस्ट्रीज़ जो है उनका रोल प्रॉब्लम राजस्थान में, कोई स्पेशल इकोनॉमिक जोन राजस्थान के, role of Rajasthan industrial corporation जो है ये बहुत बड़ा रोल पैदा करता है राजस्थान में इंडस्ट्रियल जो बूम है रेवोल्यूशन के लिए, इसके बारे में भी आपको जानकारी लेनी पड़ेगी। एग्रो प्रोसेसिंग पॉलिसी ऑनलाइन इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कीजिए 2020 की और उसको पढ़िए।
सर्विस सेक्टर में अगर हम बात करें प्राइमरी एजुकेशन एजुकेशन से related data, health programmes of state, mid day meal programme, Indira Rasoi Yojana, ये सब इन्फॉर्मेशन आपको राजस्थान का जो कोई भी डॉक्यूमेंट है स्कीम्स का या गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट है वहाँ आपको मिल जाएंगी। और राजस्थान की सुजस करके मैगज़ीन आती है, हर महीने डाउनलोड कीजिए उसको, ठीक है, और उसमें आपको सुजस हर महीने की डाउनलोड करके उसको डीपली पढ़िए, उसमें ऐसे ऐसे जो स्कीम्स लॉन्च कर रही है गवर्नमेंट उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट राजस्थान में हाईवेज़, ठीक है, कौन कौन सा हाईवे पास होता है, कहाँ से होता है, कितना है, कौन सा जोड़ता है। पावर जनरेशन राजस्थान का, कौन कौन सी विद्युत निगम इसमें इन्वॉल्व हैं, कौन सी एजेंसी पावर को डिस्ट्रीब्यूट करने में, रेगुलेट करने में इन्वॉल्व है, ये सब इसमें पढ़ना पड़ेगा। और राजस्थान के रिसेंट कोई सोलर प्रोजेक्ट हो तो। हैंडीक्राफ्ट राजस्थान के काफ़ी फेमस है, कठपुतली आर्ट से लेके बहुत सारे आर्ट्स हैं, थेवा आर्ट हैं, वो सब आपको पढ़ने पड़ेंगे। Major item of exports from Rajasthan, ये आपको इकोनॉमिक सर्वे वाले डॉक्यूमेंट में इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वेलफेयर स्कीम गवर्नमेंट की, ये सब आपको गवर्नमेंट की साइट से डेटा डाउनलोड करने से मिल जाएगा। राजस्थान अगर आप कोई भी जैसे राजस्थान पंचायती राज के डिपार्टमेंट के वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पूरा एक डॉक्यूमेंट है जिसमें राजस्थान की जितनी विलेज रिलेटेड स्कीम्स हैं वही आपको मेनली सोशल बैकवर्ड स्कीम का डाटा मिल जाएगा, ठीक है। ट्राइबल वेलफेयर वाले में ट्राइबल का डाटा मिल जाएगा, वुमेन एम्पावरमेंट वाले में वुमेन का डाटा मिल जाएगा, ऐसे ही चाइल्ड डेवलपमेंट में। और regional economic inequalities in Rajasthan, ये सब आपको उसी डॉक्यूमेंट को जब पढ़ेंगे तो आपको उसकी जो प्रस्तावना होती है उसमें ये सब चीज़ें लिखी होती हैं। कंटेम्प्रेरी इवेंट्स में लोकल इवेंट्स जो चल रहे हैं राजस्थान के पिछला पाँच छः सात महीने का जो भी करंट जीके उसको पढ़िए। राजस्थान में कई मैगजीन्स आती हैं जो मंथली आपको ये डाटा प्रोवाइड कर देंगी। तो पचास मार्क्स का पेपर है, सौ क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दो घंटे का पेपर है सिर्फ ये, ठीक है, और सभी क्वेश्चंस के इक्वल मार्क्स हैं, ठीक है। तो दोनों भाषाओं में आएगा, लेकिन नेगेटिव मार्किंग रहेगी थ्री रेशो वन की, तो आप ध्यान रखिए, अकॉर्डिंगली तैयारी कीजिए। और इन सबसे रिलेटेड जो बुक्स हैं उसके लिए इसका पिछला वीडियो मैंने बनाया हुआ है सिलेबस का, उसको आप जाकर मैं लिंक छोड़ दूंगा इसमें डिस्क्रिप्शन में, उसको क्लिक कीजिएगा और उसको पढ़िए। तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक, तैयारी कीजिए, नमस्कार, और सक्सेस आपको मिले मेरी ये कामना। Thank you.